Dear students, for today's task number 2, in question number 1, we have to make new words by adding just one letter after each word given below. यहाँ पर एक वर्ड दिया हुआ है, उसके बाद आपको एक लेटर ऐड करना है और फिर आपको एक नया वर्ड बनाना है। उसके लिए first you have to look at the picture. So यहाँ पे कौन सा पिक्चर है, मुझे क्या दिख रहा है, यहाँ पे प्लांट दिख रहा है और यहाँ पे मुझे वर्ड क्या दिया है, P L A N, plan. Plan के आगे अगर मैं टी ऐड कर दूँ तो वो बन जाएगा प्लांट। सिमिलरली आपको सारे पिक्चर्स को पहले देखना है, देखना है और सोचना है उसका नाम क्या है, उसको हम क्या बोलते हैं और फिर उसका क्या वर्ड दिया है यहाँ पर और कौन सा लेटर अगर हम ऐड करेंगे यहाँ पे तो नया वर्ड बनेगा और उस चीज़ का नाम बनेगा, वो हमको सोचना है। सेकेंड क्वेश्चन में you have to add a word before the word. आपको एक लेटर ऐड करना है बिफोर द वर्ड. वर्ड यहाँ पे दिया है, वर्ड के पहले एक लेटर लगाना है और फिर आपको एक नया वर्ड बनाना है। First you have to look at the picture, picture को देखना है आपको। So I can see this is a picture of a snail और यहाँ पे वर्ड क्या दिया है, नेल। तो नेल के पहले अगर मैं एस लगाऊंगी तो मुझे बन मिल जाएगा स्नेल। सिमिलरली आपको सारे पिक्चर्स देखने हैं, उनका नाम क्या है वो सोचना है और फिर देखना है कि यहाँ पे क्या वर्ड दिया है, उसके आगे मैं कौन सा लेटर लगाऊंगा तो मुझे वो वर्ड मिलेगा, वो आपको सोचना है और वहाँ पे आपको लिखना है। This is in your grammar workbook, ये जो है आपके ग्रामर के वर्कबुक में है पेज नंबर टेन पर। Solve this and send the picture to me on my WhatsApp.